नमस्कार डीनपी इंडिया में आपका स्वागत मैं हूँ आपके साथ राहुल चौदरी बिहार में बीजेपी के फायर ब्रांड नेता गिरिराज सिंग की हिंदू स्वाभिमान यातरा चर्चा का विशह बनी हुई है यातरा की शुरुवात होते ही विरोध का आलम कुछ यू बढ़ा के खुद बीजेपी ने इस यातरा से किनारा कर लिया बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जैसवाल ने इस यातरा को निजी करार दिया लेकिन इस यातरा के विरोध के साथ साथ समर्थन में भी कुछ लोग खुल कर सामने आये कुछ नेताओं ने BJP के फायर ब्रांड नेता की हिंदू स्वभिमान यातरा को उनकी निजी यातरा नहीं रहने दिया तो क्या ये मान लिया जाए कि हिंदुतु के बहाने फायर ब्रांड हिंदु चहरे को बिहार की राजनिती में इस्थापित करने की शुरुवात की जा रही है क्योंकि इस यात्रा के पक्ष में आए बयानों को देख कर तो यही लगता है आईए जानते हैं कि इस यात्रा के समर्थन में किसने क्या क्या कहा हिंदू स्वाभिमान यात्रा का सबसे पहले समर्थन बीजेपी विधायक हरी भूशन ठाकूर बचौल ने किया ये वही हैं जो सीमानचल के कुछ जिलों के साथ पश्चिम बंगाल और जहरखंड के कुछ जिलों को मिला कर केंद्र शासित प्रदेश बनाने की मांग करते रहे हैं हरी भूशन ठाकूर बचौल ने गिरीराज सिंग की यात्रा की सरहना करते हुए कहा कि इस देश का विभाजन धर्म के अधार पर हुआ था हमारे पूर्वजों की महनता के कारण विशाल हिर्द्य और सनातन की विशाल हिर्द्यता के कारण हमने सभी को एक माना हिंदूओं को जगाने के लिए जो बांगलादेश और पाकिस्तान में हुआ है उसकी पुन्राविर्थी बिहार और देश में ना हो यही कारण है कि गिरीराज सिंग ये यात्रा निकाल रहे हैं बचौल के मताबिक जिन जिलों विधानसबा या प्रखंड में 25 प्रतिशत से अधिक मुस्लिम आबादी हो गई है वहां हिंदू के किसी भी वर्ग का जाती धर्म सुरक्षित नहीं है ऐसे इलाकों में हिंदूओं की बहु बेटियों पर भी खत्रा होने लगा है जिसका प्रमान बिहार में लव जिहाद को लेकर आंकडे उपलब्ध हैं हिंदूओं को जगाने के लिए गिरीराज सिंग ये यात्रा निकाल रहे हैं उन्होंने कहा कि जब अपने वोट बैंक को धान में रखकर कोई यात्रा निकालता है तो कोई सवाल नहीं उठाता है लेकिन सनातन हिंदू समाज की बात आती है तो लोग सवाल उठाते हैं ये गलत है बीजेपी विधायक ने कहा कि बिहार में भारत्य जनता पार्टी और नितिश कुमार के गठेबंधन की सरकार ने सभी के लिए काम किया है वहीं बिहार के श्रम संसाधन मंतरी संतोष सिंग ने खुल कर हिंदू स्वाभिमान यातर का सपोर्ट किया है और गिरिदाज सिंग की यातरों को नीजी नहीं रहने दिया बीजेपी नेता और श्रम मंत्री संतोष सिंग ने कहा कि अब समय आ गया है कि सभी हिंदू जागें और एकजूट हो जाएं क्योंकि कुछ नेता देश को बाटने की कोशिश कर रही हैं उन्होंने RSS के प्रमुक मोहन भागवत के बयान का समर्थन करते हुए कहा कि हिंदूओं को अब एक होकर देश की एकता और अखंडता के लिए खड़ा होना होगा उनका मानना है कि अगर हिंदू समाज बटा रहेगा तो देश को नुकसान होगा इसलिए उन्होंने हिंदूओं से एकजूट होने की अपील की वहीं बीजेपी विधायक इंजीनियर शैलेंद्र ने भी हिंदूत के मुद्दे पर अपनी बात रखते हुए कहा कि जब मुसलिम समुदाय संगठित होकर उसे वोट देता है जो सनातन धर्म का विरोध करता है जब मुसलिम समुदाय एक जुट हो सकता है तो हिंदू क्यों बटे रहते हैं बटोगे तो कटोगे के नारे का समर्थन करते हुए बीजेपी विधायक शैलेंद्र ने कहा कि इसका मतलब है कि अगर हिंदू समाज बटा रहेगा तो वो समाज से और देश से कट जाएगा शैलेंद्र का कहना है कि हिंदू समाज को संगठित रहना चाहिए ताकि वो अपनी पहचान और संस्कृति की रक्षा कर सके उनका मानना है कि भारत में मुसलिम समुदाय सुरक्षित है और उन्हें किसी प्रकार की असुरक्षा महसूस नहीं होती साथी हिंदू समाज बटा हुआ रहता है जो उसके लिए नुकसान दायक हो सकता है उन्होंने ये भी कहा कि भारत में हिंदू आबादी जादा है और हिंदू राष्ट की अवधारना गलत नहीं है वहीं पिछडा वर्ग एवं अती पिछडा वर्ग कल्यान विभाग के मंतरी और बिहार विधान परिश्वत सदस्य हरी सहनी ने भी खुल कर हिंदू स्वाभिमान यातरा का समर्थन किया है उन्होंने कहा कि ये हिंदू के स्वाभिमान और एकजुटता के लिए जरूरी भी है यातरा पर तो कई दल के नेता उतर चुके है और सब अपने अपने वोट बैंक को मजबूत करने के लिए निकले हैं ऐसे में हिंदू सो अभिमान यातरा पर सवाल उठाना गलत है ये जातिय जकडन से मुक्ती की जंग है मैं इस यातरा का स्वागत करता हूँ तो देखिए विरोध और समर्थन के बीच ये केवल हिंदू एकता का मसला नहीं रह गया है जिस तरह से एकएकर बीजेपी के शीश नेता गरीराज सिंh के समर्थन में आ रहे हैं उसे बिहार में हिंदू चहरे के उभार के रूप में देखा जारा है दरसल बीजेपी के रणनीतिकार राज्य के मुख्यमंत्री नेतीश कुमार के सामने हिंदुत के मुद्दे पर शुद्ध भाजपाई चेहरा परोसने लगे हैं बीजेपी के अंदर खाने की माने तो फायर ब्राणनेता गृरा सिंग के चेहरे को आगे कर भविशे की राजनीती की नीव रखी जा रही है हरियाना की तरह हिंदुत के मुद्दे पर अकेले दम पर लड़ने की रणनीती है अब बीजेपी के रणनीतिकार इस मामले में एक कदम आगे बढ़ चुके हैं बीजेपी इस यातरा के बाहने उन चेहरों को आगे कर रही है जिन चेहरों पर चुनाव लड़ा जा सकता है हालां कि इस यात्रा को एतियात यात्रा के रूप में भी देखा जा सकता है वो भी इसलिए कि निटिश कुमार कब और किस तरफ चल पड़ेंगे कहना मुश्किल है ऐसे में बीजेपी के पास मुख्यमंत्री का कोई चेहरा हो और उसे बिहार की बहु संख्यक जनता का समर्थन मिल सके यही इस समय भगवा खेमे की पूरी तैयारी है अब आगे क्या होगा उसका रहेगा इंतजार अभी के लिए इतना ही आप देखते रहें डियन पी इंडिया नमस्कार